भैया सबसे पहले तो आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर इस तस्वीर को देखो। अब इस तस्वीर में जो महाशय आपको बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं ना, ये वही virat kohli जिन्होंने एक समय पर कहा था कि क्या मैं तुमको पूजा पाठ टाइप्स दिखाई देता हूं। लेकिन यही वो लम्हा है, यही वो लम्हा है जब virat kohli का करियर एक ऐसे टर्न अराउंड पे था कि लोगों को लग रहा था कि शायद virat kohli खत्म हो चुका है, क्योंकि virat kohli का जो खराब पैच था वो इतना लंबा हो चुका था कि वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। सेंचुरीज आ नहीं रही थी, अरे सेंचुरीज छोड़ दो, रन्स तक नहीं आ रहे थे। फिर धीरे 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 चीजें बदली और फिर हमने देखा virat kohli को एक पूरे बदले हुए अवतार। विश्व क्रिकेट में वनडे मैचेस में पचासवीं सेंचुरी। जिन लोगों को इस चीज का मैग्नीट्यूड नहीं पता है वो लोग यार इस वीडियो को यहीं बंद कर दे तो बेहतर हो। मतलब आज के मैच में जो हुआ है ना, आप उम्मीद भी नहीं कर सकते कि ये चीज दोबारा कब होगी। Sachin Tendulkar ने जब ये रिकॉर्ड बनाया था उनचास सेंचुरीज का, और उनसे पूछा गया था कि आपको क्या लगता है कौन ये रिकॉर्ड तोड़ेगा, तब उन्होंने दो शख्स का नाम लिया था। पहला था रोहित शर्मा, दूसरा था virat kohli. Virat kohli ने आज जो अचीव किया है ना, ये अचीवमेंट किसी भी मायने में कम नहीं है। और आप इस चीज को विटनेस अगर करें हैं तो वाकई में आप यकीन मानिए ये कुछ वैसा ही फीट है जैसा कि Sachin Tendulkar का पहला दोहरा शतक था। आज की तारीख में दोहरे शतक बहुत लोग मारते हैं ना, लेकिन सचिन वो थे जिन्होंने पहला मारा था। बस कुछ वैसा ही ये सेंचुरी भी। स्टेडियम में जो माहौल था, स्टेडियम में जो पूरा का पूरा एनवायरनमेंट था, वो लिटरली ओवर the top था। बॉलीवुड का शायद ही कोई सेलिब्रिटी हो जो ना हो। विवियन रिचर्ड से लेकर Sachin Tendulkar से लेकर डेविड बेकहम तक सबके सब स्टेडियम में मौजूद थे। और ऐसे में पचासवीं सेंचुरी मतलब it's kind of a dream come true. और वो भी एक सेमीफाइनल मैच में यार, मतलब सेमीफाइनल में, उन सेमीफाइनल्स की हम यहां बात कर रहे हैं जिनमें कि बोला जाता था कि यार virat kohli तो नॉकआउट में खेल ही नहीं पाता। और आज के इस मैच में न्यूजीलैंड के वर्ल्ड क्लास बॉलर्स के सामने जिस तरह की परफॉर्मेंस virat kohli ने दी है, मुझे लगता है कि इस तरह की परफॉर्मेंस घंटे के किंग को जरूर देखनी चाहिए, जिससे कि पता चले कि किंग कहलाने से चीजें नहीं हो जाती, तुमको किंग की तरह काम भी करना पड़ता है, तब कहीं जाके चीजें उस लेवल की हो पाती है। आज लिटरली हम लोगों ने जो विटनेस किया है उसको शब्दों में बयां करना उतना ही मुश्किल है जितना कि Sachin Tendulkar की उनचास सेंचुरीज को, दो सौ टेस्ट मैचेस को बयां करना था। और एक बहुत मतलब फनी सी बात कह लीजिए आप कि ये पंद्रह नवंबर की ही तारीख थी जिस दिन Sachin Tendulkar ने अपना आखिरी मैच खेला था, और आज भी पंद्रह ही तारीख है। वो कहते हैं ना कर्मा काम करता है, कुछ वैसा ही माहौल है और कुछ भी नहीं। बात करें अगर हम आज के मैच की तो भाई आज का मैच काफी शानदार हुआ है। इंडिया ने तीन सौ सत्तानवे का स्कोर खड़ा किया है जो कि अपने आप में ही पहाड़नुमा है, और सेमीफाइनल के लिहाज से ये एक ऐसा स्कोर है जो किसी भी टीम को प्रेशर में ला सकता है। और मुझे लगता है कि अब न्यूजीलैंड को जब बैटिंग करने आए तो उनको तो ये सोच के आना चाहिए कि यार हमको तो बस मारना है और कुछ नहीं। लिटरली ये ऐसा स्कोर है। अगर हम लोग स्कोर कार्ड की बात करें तो देखिए, रोहित शर्मा की बात किए बिना आगे बढ़ना पाप है, नदी किनारे सांप है।
रोहित शर्मा ने इस वर्ल्ड कप में बोला कि हम लोगों को एग्रेसिव क्रिकेट खेलना है। अब देखिए, जब कोई कप्तान कहता है ना कि हमको ये फला काम करना है, तब कप्तान का काम होता है कि वो सामने से लीड करे। अगर कप्तान ही ढीला पड़ जाएगा, अगर कप्तान उस चीज को लीड नहीं करेगा तो कोई लीड नहीं करेगा, कोई खेलेगा ही नहीं उस तरीके से। और रोहित शर्मा ने इस चीज को मेक श्योर किया। शुरुआत से आकर जो टोन वो सेट करते हैं, जिस तरह की ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं, मतलब ट्रेंट बोल्ट यार वर्ल्ड क्लास बॉलर की बॉलिंग पर आगे बढ़कर कवर्स के ऊपर से छक्का मार रहा है यार बंदा, क्या चाहिए तुमको यार। और और फिर सेल्फलेस क्रिकेट की तो हम लोग यहां पे वर्ल्ड कप में हमेशा से ही बात कर रहे हैं। तो रोहित शर्मा ने जो इनिंग खेली आते से ही वो लिटरली अनमैचेबल थी और कहीं ना कहीं टीम का जो टोन था वो वहीं सेट हो गया। और इस वर्ल्ड कप में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो रोहित शर्मा virat kohli का रोल सेट है। रोहित शर्मा टॉप ऑर्डर में आकर ताबड़तोड़ बल्ला घुमाकर एक टोन सेट करता है कि हाँ इस तरीके से हमको इनिंग बिल्ड करनी है। एंड फिर उसके बाद virat kohli आता है और इनिंग को एक फेविकॉल के जोड़ की तरह जमा के पूरी रन, पूरे रन बनाता है। मतलब आप देखेंगे जब तक virat kohli खेलता रहेगा ना, उसके इर्द गिर्द हर एक बैट्समैन तेज खेलता है, अकेले virat kohli को छोड़कर, क्योंकि उसको इनिंग बिल्ड करनी होती है। यहां पर रोहित शर्मा एक बहुत बेहतरीन उनतीस बॉलों में सैंतालीस रन बनाकर आउट हुए, चार चौके चार छक्के, क्या बताओ, मतलब कि सैंतालीस में से चालीस रन तो चौके छक्के से ही बन गए थे। इसके बाद शुभमन गिल, अच्छा ओपनिंग विकेट के लिए इन लोगों ने इकहत्तर रन की पार्टनरशिप भी करी थी, है ना। तो इसके बाद अगर हम बात करें शुभमन गिल की, तो वही शुभमन गिल ने बनाए हैं अस्सी रन, सेवेंटी ऑड के स्कोर के ऊपर ये रिटायर्ड हर्ट हुए थे। बहुत ह्यूमिड कंडीशंस थी, भाई साहब को क्रैम्प्स आए थे, मतलब virat kohli को जिस मैच में क्रैम्प आ गया आप सोच लो क्या कंडीशंस होंगी। तो शुभमन गिल को वहां पर क्रैम्प आए, रिटायर्ड आउट हुए, बाहर गए। उसके बाद लगा कि चलो अब न्यूजीलैंड की टीम शायद इस मैच के ऊपर पकड़ बना लेगी, तो भैया virat kohli तो क्रीज पे थे ही सही, उनका साथ देने के लिए आ गए श्रेयस अय्यर। श्रेयस अय्यर अय्यर भाई साहब ने जब से दाढ़ी साफ करी है ना, तब से बंदे ने जो बैटिंग करना शुरू करी, मैं आपको बताऊं, ये लड़का मतलब एकदम आउट ऑफ the league चला गया है। अभी आप स्कोर समझिए, श्रेयस अय्यर ने सत्तर बॉलों में एक सौ पांच रन बनाए। इन सत्तर बॉलों में से भी सैंटनर का एक पूरा ओवर श्रेयस अय्यर ने मेड इन खेला था। मतलब आप सोचो एक ओवर मेड इन खेलने के बाद भी बंदे ने सत्तर बॉल में एक सौ पांच रन ठोके। और इतना ही नहीं, भाई साहब ने अपनी इनिंग में चार चौके और आठ छक्के मारे। आठ आठ छक्के, क्या होता है यार ये, मतलब अलग ही लेवल का खेल रही थी। इसके बाद राहुल आए बैटिंग करने के लिए, बीस बॉल में उनचालीस रन उनने ही बनाए, पांच चौके दो छक्के उनने ही पेले। एक भी बैट्समैन ऐसा नहीं था जिसने छक्के ना मारे हो। अगर हम इस पूरी इनिंग की बात करें तो करीब करीब उन्नीस छक्के इस पूरी इंडियन इनिंग में आज लगे हैं। तो इंडियन टीम की परफॉर्मेंस ये बताने के लिए काफी है कि किस तरह का डोमिनेंट शो इन लोगों ने किया है। वहीं अगर हम बात करें न्यूजीलैंड के बॉलर्स की, जो कि बहुत ज्यादा टैलेंटेड है, ट्रेंट बोल्ट से शुरू करें, दस ओवर में छियासी रन एक विकेट।
टिम साउदी की बात करें दस ओवर में सौ रन तीन विकेट। सैंटनर की बात करें दस ओवर में इक्यावन रन, और यही एक ऐसे बॉलर हैं जिन्होंने कि छह से भी कम रन रेट से रन दिए। इसके बाद लोकी फर्ग्यूसन आठ ओवर में पैंसठ रन, बंदे ने अपने बॉलिंग का कोटा ही पूरा नहीं किया। रचिन रविंद्र की बात करें सात ओवर में साठ रन, ग्लेन फिलिप्स पांच ओवर में तैंतीस रन। तो यहां पर बॉलिंग भी कोई इतनी खास नहीं हुई है। लेकिन हाँ, एक बात जरूर है कि जिस तरह का ये स्टेडियम है, जिस तरह का पिच है, उस पिच के ऊपर हम लोग किसी भी पॉइंट पर यह नहीं कह सकते कि न्यूजीलैंड अब बाहर हो चुका है। नहीं, अगर आपको इनका ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ I think match हुआ था वो ध्यान हो, तो इनने ऑलमोस्ट ऐसा ही स्कोर चेज कर लिया था ऑलमोस्ट। पर दिक्कत क्या है ना कि जिस तरह का ये ग्राउंड है और मुंबई में भी जिस तरह का मौसम है वो बहुत ज्यादा ह्यूमिडिटी वाला है। तो ऐसे में जब आप फील्डिंग करके पचास ओवर फील्डिंग करके जब आप बैटिंग करने के लिए जाते हो ना, तो आप ऑलरेडी काफी हद तक एग्जॉस्टेड होते हो, और इतने बड़े स्कोर को चेज करने के लिए there has to be someone जो एक बड़ी पारी खेल कर जाए, कोहली टाइप की, अय्यर टाइप की कोई पारी खेल कर जाए। तो यहां पर it's not going to be easy for New Zealand, ये बात तय है। बट हाँ, एक अच्छा मैच हमको देखने के लिए जरूर मिल सकता है अगर न्यूजीलैंड के बैट्समैन फाइट दिखाएं तो। याद रखिएगा, Kane Williamson, Devon Conway, Rachin Ravindra, Devon Glenn Phillips, सबके सब फॉर्म में है। अगर ये लोग बढ़िया बैटिंग करते हैं तो हमको एक अच्छा मैच देखने के लिए मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें हमारे बॉलर्स की, तो देखिए यार, वो लोग तो आग उगल रहे हैं, वो लोग बॉल नहीं फेंक रहे हैं, अभी लोहे की गेंद फेंक रहे हैं वो लोग, बल्ला तोड़ विकेट तोड़ गेंदबाजी हो रही है। तो काफी सारी चीजें हैं जो यहाँ पर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी चल रही हैं, और मुझे ऐसा लगता है कि इस इनिंग में हमको बहुत बढ़िया मैच देखने के लिए मिलने वाला है। तो माहौल पूरा सेट हो चुका है, इंडियन टीम ने एक बढ़िया टारगेट बना दिया है, न्यूजीलैंड के सामने पहाड़नुमा स्कोर है, सेमीफाइनल का ओकेजन है, virat kohli की पचासवीं सेंचुरी है और न जाने क्या क्या है। तो एक बढ़िया सा मैच हमारा इंतजार कर रहा है, बस कुछ ही देर में मैच शुरू होगा, एंजॉय करेंगे और उम्मीद करेंगे कि इंडिया एज अ विनर बाहर निकले। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। आप लोगों का क्या कहना है कोहली की इनिंग के बारे में और रोहित शर्मा की इनिंग के बारे में? यार रोहित शर्मा हेड्स ऑफ जो स्टार्ट वो दे रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।